Hello friends, welcome to my channel Meal by Male. आज हम देखने जा रहे हैं पंचरत्न मुखवास की रेसिपी। तो चलिए जल्दी से शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने लिया है आधा किलो सौंफ, आधा किलो सफ़ेद तल, आधा किलो धाना दाल, सौ ग्राम जैसी अजवाइन और पचास ग्राम जैसे खरबूजे के बीज, थोड़ा सा नमक लिया है और थोड़ी सी हल्दी। सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक कटोरी पानी लेंगे, उसके अंदर एक चम्मच जैसी हल्दी डालेंगे, डेढ़ चम्मच जितना नमक डालेंगे, उसको बराबर से हिला के नमक घुल जाए तक और उसका एक घोल बना लेंगे। ये घोल बनाने के बाद इस घोल को हम, ये जो हमारी सौंफ है उसको एक थाली में लेकर उसके अंदर पूरा थोड़ा-थोड़ा करके डाल देंगे और सारी सौंफ को दोनों हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि नमक और हल्दी का जो घोल है वो बराबर सब सौंफ के ऊपर चढ़ जाए और बाद में उसको थोड़ा फैला लेंगे। अब यही प्रोसेस हमको यहाँ रिपीट करनी है, लेकिन हम यहाँ क्या करेंगे, जो तिल है वो एक थाली में ले लेंगे और जो अजवाइन और खरबूजे के बीज लिए है वो भी हम उसके साथ ही डाल देंगे। देखिए यहाँ ये जो मैंने प्रमाण लिया है 500-500 ग्राम सौंफ है, तिल है और धाना दाल है, उसको आप अपने स्वाद के हिसाब से, अपनी पसंद के हिसाब से जैसे भी चाहे चेंज कर सकते हो। सौंफ ज़्यादा पसंद है ज़्यादा डाल सकते हो, धाना दाल ज़्यादा पसंद है ज़्यादा डाल सकते हो, अजवाइन कम पसंद है कम डाल सकते हो। इसमें कोई ऐसा लिखा हुआ प्रमाण नहीं है कि ऐसे ही लेना चाहिए तभी अच्छा लगेगा, आप अपने स्वाद के हिसाब से ले सकते हो। देखो अपना घोल वापस तैयार हो गया है। तो ये जो थाली के अंदर जितनी भी चीज़ें हैं उसको साथ हम मिक्स कर लेंगे और उसको भी जैसे सौंफ को मिक्स किया था ऐसे उसको भी डाल के उसको फैला लेंगे। ये हमारी जो दो थाली तैयार हुई है उसको सुखाने के लिए हम रख देंगे। उसको पाँच से छः घंटे सुखाना है, तो उसके लिए मैंने एक पेपर ढक दिया है और पाँच से छः घंटे बाद उसको खोला है तो वो सूख चुका था। तो उसको एक बड़ी सी कढ़ाई में लेकर हम उसको सेक लेंगे। सबसे पहले हम तिल, अजवाइन और खरबूजे के बीज वाला जो मिक्स है उसको सेक लेंगे। वो थोड़े नरम होते हैं तो वो जल्दी सिक जाते हैं और वो सिक जाए तब तक ये कढ़ाई गर्म भी हो चुकी होती है, तो उसमें हम सौंफ बाद में सेक सकते हैं। बीच बीच में हम उसको लेकर थोड़ा टेस्ट कर लेंगे कि वो कड़क हो गए हैं क्या। अगर वो कड़क हो गए हैं तो उसको हम निकाल लेंगे और उसकी जगह पे हम वापस उसमें सौंफ डालेंगे।
तो वही गरम की हुई कढ़ाई में हम ये सौंफ डाल देंगे। ये तल वाला जो मिक्स है वो सेकने में मुझे 10 से 12 मिनट लगे हैं और सौंफ में थोड़ा ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि मैंने जैसे बताया वो थोड़ी कड़क रहती है। अब देखो थोड़ा थोड़ा सेकने के बाद इसका कलर चेंज होने लगा है, वो थोड़ा थोड़ा पीला दिखने लगा है। उसको भी बीच बीच में हम एक बार टेस्ट कर लेंगे। अगर बराबर कड़क नहीं हुई है तो और थोड़ा सेकेंगे। इसको 15 से 20 मिनट जितना टाइम लगेगा। सौंफ भी कड़क हो चुकी है तो वो तल वरियाड़ी और सब मैंने मिक्स कर दिया है और उसके अंदर मैंने धाना दाल डाल दी है। धाना दाल को हम सेकने की ज़रूरत नहीं पड़ती है क्योंकि वो थोड़ी नमकीन ही रहती है और थोड़ी कड़क रहती है। तो उसके अंदर डाल के हमने सब चीज़ों को बराबर से मिक्स कर लिया है और हमारा मुखवास रेडी है। तो खाना खाने के बाद खाने को हज़म करने के लिए ये मुखवास बहुत ज़रूरी है। तो ये मुखवास ज़रूर घर पे बनाइए और मुखवास का आनंद दीजिए। आज का मेरा वीडियो कैसा लगा वो मुझे ज़रूर बताइए। Thank you, thank you so much.